Hello friends, welcome to Varsha की रसोई। आज मैं आपके लिए बना रही हूँ rasmalai. ये डिश जितनी खाने में Tasty है उतनी ही बनाने में आसान है। आइए तो हम इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। rasmalai बनाने के लिए हमें चाहिए 1 लीटर गाय का दूध, आधा लीटर भैंस का दूध, 250 ग्राम चीनी, 1 नींबू का रस, कुछ बादाम कटे हुए, 2 चम्मच मिल्क मेड, केसर दूध में भीगा हुआ, थोड़ा पिस्ता कटा हुआ और हमें रंग की ज़रूरत पड़ेगी केसरी रंग की। सबसे पहले हम एक पैन में जो हमने आधा लीटर भैंस का दूध लिया था उसे चढ़ा देंगे गाढ़ा होने के लिए, क्योंकि दूध गाढ़ा होने में थोड़ा टाइम लगेगा। आप इसे बीच बीच में चलाते रहें। इसके बाद दूसरे पैन में जो हमने 1 लीटर गाय का दूध लिया है उसे उबलने के लिए चढ़ा देंगे। इस दूध का हम छेना बनाएंगे। देखिए दूध में उबाल आ गया है। अब आप गैस को बंद कर दीजिए और लगभग 1 मिनट बाद जब इसका टेम्परेचर थोड़ा डाउन हो जाए हम इसमें नींबू का रस मिलाएंगे। अब हम धीरे धीरे इसमें नींबू का रस डालेंगे। अब धीरे धीरे आप इसे चम्मच से हिला लीजिए। आप देखेंगे कि दूध फट गया है। अब इस तरह से आप एक छन्नी ले लीजिए, इसमें हम छेने को छानेंगे। इसके लिए हम इसमें एक मलमल का कपड़ा बिछा देंगे। देखिए छेना अभी बहुत गर्म है और इसमें हमने नींबू का रस भी डाला हुआ है। तो हम सबसे पहले इसे ठंडे पानी में इसे ठंडा करेंगे और साथ ही इसे धो भी लेंगे ताकि इसका खट्टापन निकल जाए। छेना हमने अच्छी तरह से धो लिया है। अब हम इसका पानी अच्छी तरह से निचोड़ लेंगे और छेने को सूखा कर लेंगे। आप चाहे तो ऐसे हाथ से दबा दबा के भी इसका पानी निकाल सकते हैं, चाहे तो आप 15 से 20 मिनट इसे हैंग कर सकते हैं।
पानी निकल जाने के बाद हमारा छेना कुछ इस तरह से दिखेगा। अब आप एक थाली ले लीजिए। अब हमें इसे मलना है। अभी इसमें काफ़ी दाने हैं। अब हम इसे कम से कम 5 से 7 मिनट कंटिन्यूसली मलेंगे, जिससे ये काफ़ी चिकना हो जाएगा। मलने के लिए आप अपने हाथ के इस भाग का इस्तेमाल करिए। इस तरह से इसे मल मल के हमें बिल्कुल चिकना कर लेना है। इसे मलते हुए मुझे 5 मिनट हो चुके हैं। देखिए ये काफ़ी चिकना हो गया है। अब हम इसमें केसरी रंग मिलाएंगे। उसके बाद हम इसे वापस से मलेंगे, फिर इसकी हम गोलियां बना लेंगे। देखिए छेना बिल्कुल तैयार हो चुका है। देखिए आप थाली में ऐसे घुमाएंगे तो ये बिल्कुल लगेगा नहीं। अब हम इसकी गोलियां बना लेंगे। क्योंकि हम rasmalai बना रहे हैं तो हम इसकी थोड़ी चपटी गोलियां बनाएंगे। इस तरह हाथ से इसको थोड़ा पुश कर दीजिए। इसी तरह हम अपनी सारी गोलियां बना लेंगे। देखिए इस तरह से हमने अपनी सारी गोलियां तैयार कर ली हैं। ये हमने छोटी छोटी इसलिए बनाई हैं क्योंकि जब ये अभी उबलेंगी तो अपने साइज़ से थोड़ी बड़ी होंगी। अब हम क्या करेंगे कि लगभग 1 लीटर पानी एक पैन में उबलने के लिए चढ़ा देंगे। ध्यान रहिए कि आपका जो पैन हो वो थोड़ा गहरा और थोड़ा बड़ा होना चाहिए, क्योंकि गोलियों को पकने के लिए जगह चाहिए होगी। अब हम इसमें जो हमने 250 ग्राम चीनी ली थी वो मिला देंगे और जैसे ही चीनी घुल जाएगी हम इसमें बॉल्स डाल देंगे। जो दूध हमने गाढ़ा करने के लिए चढ़ाया था अब वो थोड़ा गाढ़ा हो चुका है। अब हम इसमें बाकी के इंग्रेडिएंट्स डाल देंगे। सबसे पहले हम इसमें डालेंगे बादाम, पिस्ता, केसर मिला दूध और मिल्क मेड। अगर आप मिल्क मेड ना डालना चाहें तो आप इसमें 2 चम्मच चीनी डाल सकते हैं, पर लेकिन मिल्क मेड से इसका टेस्ट बहुत अच्छा आएगा। देखिए केसर से इसका कलर बहुत सुंदर आ गया है, तो हमें इसमें कलर डालने की ज़रूरत नहीं है।
चाहे तो आप इसमें एक बूंद केसरी रंग भी डाल सकते हैं। बस अब इसको 5 से 10 मिनट और पकाएंगे कम आंच में। उसके बाद हम इसे ठंडा करने के लिए छोड़ देंगे। पानी बिल्कुल उबल चुका है, चीनी भी घुल गई है। अब हम इसमें अपने छेने के बॉल्स डाल देंगे। आप एक एक करके सारे बॉल्स डाल दीजिए। अब आप इसमें एक बात ध्यान देनी है कि इसे हमें तेज़ आंच में ही रखना है और इसे ढककर 15 मिनट तक तेज़ आंच में ही पकाना है। आप कभी भी इसका आंच कम मत करिएगा। देखिए दूध बिल्कुल तैयार हो चुका है। अब आप अपनी गैस बंद कर सकते हैं और इसे ठंडा होने के लिए छोड़ दीजिए। देखिए इसे उबलते 5 मिनट हो चुके हैं और ये साइज़ में कितने डबल हो गए हैं। इसे हमें 10 मिनट और पकाना है। 5 मिनट के बाद हम इसे पलट देंगे। 10 मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे बिल्कुल हल्के हाथों से पलट देंगे। इस तरह से आप बिल्कुल धीरे धीरे इसे पलट दीजिए। ध्यान रहे कि ये टूटे ना। ये कितने सुंदर दिख रहे हैं ये। बस इसे हमें ढककर 5 मिनट और पकाना है। उसके बाद ये तैयार हो जाएंगे। 15 मिनट हो चुके हैं। देखिए इस तरह से बनके तैयार हैं। हमने एक बार भी इसकी गैस कम नहीं करी है, बिल्कुल हमने इसे तेज़ आंच में ही पकाया है। आप इस बात का ध्यान ज़रूर रखें। अब आप अपनी गैस बंद कर सकते हैं। गैस बंद करने के बाद आप इसे टच मत करिए, इसको इसी में ही ठंडा होने दीजिए। लगभग एक घंटे में ये ठंडा हो जाएगा। देखिए अब ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है। आप देखिए इस बॉल्स को दबा के ये टूट नहीं रहे हैं और जब हम वापस इसे चाशनी में डालेंगे तो ये वापस फूल जाएंगे। अगर आपका छेना बॉल्स ऐसे हो रहे हैं तो आपके छेना बॉल्स बहुत अच्छे बने हैं। इस तरह से हम इसे नचो के एक दूसरे प्लेट में रख लेंगे। इसी तरह से हम सारे रख लेंगे। देखिए इस तरह से हमने इसका रस निकाल के एक डिश में बिछा लिया है इसे। अब हम इसके ऊपर जो हमने दूध गाढ़ा किया था इसके ऊपर डाल देंगे। इस तरह से ये पूरा दूध से ढक गया है। अब हम इसे लगभग 5 से 6 घंटे के लिए फ्रिज में ठंडा होने के लिए रख देंगे। उसके बाद ये खाने के लिए बिल्कुल तैयार हो जाएगी। ठंडी होने के बाद बिल्कुल तैयार है खाने के लिए ये rasmalai. अब उम्मीद करती हूँ कि आपको मेरी ये डिश ज़रूर पसंद आई होगी। आप मेरी डिश को Like करिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, कमेंट द्वारा मुझे बताइए कि ये डिश कैसी बनी है और मेरा चैनल वर्षा की रसोई सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मिलते हैं अपनी अगली डिश के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।